अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट, मैं वकार अली। आज हम exercise 1.1 के थ्री थर्ड क्वेश्चन के लास्ट फाइव पार्ट को डिस्कस करेंगे। फाइव पार्ट हमारे पास ये है, हम इसको सॉल्व करते हैं। X square plus m minus n into x minus two m minus n whole की power two is equal to zero. Standard form है, इधर हम डायरेक्ट करेंगे। ए किसके इक्वल है, वन के, बी किसके इक्वल है, m माइनस एन के, एंड सी किसके इक्वल है, minus two time m minus n whole की पावर टू। तो अगर तो आप लोगों ने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे तो काइंडली पहले उन्हें देखें ताकि आप लोगों को इसकी समझ आ सके। तो ये मैंने किस तरह लिख लिया, इधर हमने Quadratic Formula लगाया, माइनस फार्मूले का बी आ गया, बी की वैल्यू लिख दी, प्लस माइनस बी की वैल्यू आ गई, के माइनस फोर ए की वैल्यू, सी की वैल्यू, ओके, और ये स्क्वायर रूट सबके ऊपर है, ओवर क्या आ जाएगा, टू टाइम ए, ओके। तो आपके पास ये आ गया minus m minus n plus minus, तो ये क्या आ गया, m माइनस एन की पावर टू। ये देखो माइनस माइनस प्लस, एट को टू से मल्टीप्लाई किया, फोर को टू से मल्टीप्लाई किया, एट आया, ये m माइनस एन की पावर टू आ गया, ओवर आपके पास आ गया टू। तो ये देखो अंडर रूट में आपकी एडिशन हो रही है, तो कर लें प्लस माइनस, ये देखें आपके पास ये nine in m minus n whole का स्क्वायर आ गया, ओके, ओवर टू आ गया। अभी आप क्या कर सकते हो, ये देखो ये थ्री का स्क्वायर है और ये एम माइनस एन होल का स्क्वायर है, तो ये कट जाएंगे अंडर रूट, तो आपके पास आ जाएगा, आपके पास आ जाएगा three time m minus n over क्या आ जाएगा टू। भी आपने क्या करना है, एक बार प्लस में लिखना और एक बार माइनस में, minus three m minus n को। चले हम लिखते हैं एक बार प्लस में, ओवर क्या आ जाएगा टू, और इधर हम लिख देते हैं माइनस में, x is equal to minus m minus n minus three time m minus n over क्या आ जाएगा टू। तो x is equal to ये माइनस अंदर m माइनस का हो गया, प्लस का n हो गया, प्लस थ्री एम और माइनस थ्री एन ओवर क्या आ गया आपके पास टू। तो इसे मज़ीद सिंप्लीफाई करें, X is equal to minus m plus three plus three m, two m रह गया और ये माइनस टू एन आ गया, ओवर क्या आ गया टू। तो इधर से क्या कॉमन आ रहा है, टू कॉमन ले लें तो ये टू टू से कैंसिल आउट हो जाएगा, m माइनस एन आपका x की वैल्यू आ गई। ओके, इधर से हम देखते हैं, इधर से क्या आती है माइनस एम प्लस एन और ये माइनस थ्री एम और ये प्लस थ्री एन ओवर क्या आ जाएगा टू। तो minus m minus three n minus four m आ गया और ये प्लस फोर एन हो गया, ओवर क्या आ गया टू। तो ऊपर से टू को माइनस फोर कॉमन ले लें तो ये आ गया m और इधर आ गया minus n over two, two से कैंसिल हुआ तो x की वैल्यू आ गई minus two time m minus n. Okay, तो आपके जो सोल्यूशन सेट आ गया, ये मैंने क्या लिखा एस एस सोल्यूशन सेट आपका आ गया m माइनस एन और क्या m two time minus two time n minus m minus n. तो ये आपका फर्स्ट प्रॉब्लम का सोल्यूशन सेट आ गया। अभी हम करते हैं सिक्स पार्ट को डिस्कस। फर्स्ट में हम सिक्स पार्ट को लिखते हैं, सिक्स पार्ट हमारा ये आ गया, इनको इसको एडजस्ट कर लें। चलें जी, एक तो पहले लिखा हुआ था एक अभी, ठीक है। ये हमारा सिक्स पार्ट आ गया। इसमें स्टैंडर्ड फॉर्म बनी हुई है तो इसलिए इसमें हम लिखते हैं a is equal to m के है, b is equal to one plus m के है और c is equal to क्या है वन के है। तो x is equal to b की वैल्यू वन प्लस एम और फार्मूले का minus plus minus one plus m whole का square minus four time a c, okay, over आपके पास आ जाएगा टू एम क्योंकि बी ए होता है ना। तो ये x is equal to आपके पास आ गया minus one minus m plus minus, इसे खोलें, इसको ओपन करेंगे आता है आपके पास, आपके पास आएगा वन का स्केयर m का square plus two time m और ये माइनस फोर एम आ गया, ओवर आपके पास आ गया टू एम। ओके, तो इसको सिंप्लीफाई मज़ीद करें, minus one minus m plus minus under root one plus m square, तो इधर से माइनस टू एम रह गया ना। तो ये कौन सा फार्मूला बन रहा है अभी, आई होप नज़र आ गया होगा, minus one minus m plus minus, ये फार्मूला बन रहा है किसका, वन माइनस एम के स्क्वायर का ओवर टू एम आ गया। ओके, तो ये फार्मूला वन माइनस एम का भी हो सकता है, एम माइनस वन का भी हो सकता है, आप जिस तरह मर्जी मैनेज कर लें, कोई मसले वाली बात नहीं है। ये आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो ये plus minus one minus m रह गया, ओवर आपका क्या आ गया टू एम। इसको एक बार आप क्या करेंगे, प्लस में लिखेंगे और एक बार माइनस में, तो आपकी सिंप्लीफिकेशन हो जाएगी। तो प्लस में लिखें वन माइनस एम आ गया, और इधर आप लिखें माइनस में और वन माइनस एम ओवर क्या आ गया टू एम। तो इधर से आपके पास आ गया वन वन से वन माइनस वन से कैंसिल आउट, आपके पास आ गया minus two m over two m. तो ये आपस में कट के एम एक्स की वैल्यू माइनस वन आ गई आपकी ना। तो इधर से आप देखें इधर क्या आती है, माइनस वन माइनस एम, ये अंदर जाके मल्टीप्लाई होगा माइनस, तो आप देखते हैं क्या होता है, ये आपस में क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गए। तो x की वैल्यू आ गई minus two over two m, ये टू टू से कैंसिल आउट हो गया, माइनस वन ओवर एम। तो आपका सोल्यूशन सेट आ गया minus one comma minus one over m. तो ये आपका क्या आ गया, आंसर आ गया। तो अभी हम पार्ट नंबर सेवन को डिस्कस करते हैं। सेवन में क्या है, a b x square plus two b minus three a x minus six is equal to zero. इसमें ए की जगह पे ए बी है और बी की जगह पे two b minus three a है और सी की जगह पे माइनस सिक्स है। आप लोगों को पता है क्वेश्चन काफ़ी लंबे हैं तो वीडियो लंबी हो रही है, तो आप लोग भी, अगर मैं इतनी लंबी वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों को सुननी चाहिए आराम से। तो ये minus time two a two b minus three a plus minus two b minus three a all का square minus four a c, okay, over में आपके पास आ गया टू ए, ए की वैल्यू क्या ए बी है। ओके, तो अभी आप लोग इसको सिंप्लीफाई करें, सॉरी।
हम ये, हम इसको क्या करते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं। और ये देखो माइनस अंदर मल्टीप्लाई होगा तो ये चीज़ आ जाएगी प्लस माइनस, तो ये स्केयर खोलो, four b square plus nine a square minus two time two b three a हो गया। ये माइनस इस माइनस प्लस चौबीस ए बी आ गया। ओके, ओवर आपके पास आ गया टू ए बी। तो हम मज़ीद सिंप्लीफाई करते हैं, x is equal to minus two b plus three a plus minus under root, ये देखो four a four b square plus nine a square, इसको मल्टीप्लाई करो, four two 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 four, four three twelve, minus twelve a b और ये प्लस क्या आ गया ट्वेंटी फोर ए बी। तो इधर से आपके पास सिंप्लीफिकेशन मज़ीद हो रही है, minus two a b plus three a plus minus, इधर ये देखो टू, दोबारा मैं वही शेप लिख रहा हूँ जो पहले थी, प्लस थ्री ए होल का स्केयर। तो इनको किया तो ये प्लस ट्वेल्व आया ना ए बी, ये देखो फोर बी स्केयर था ना, मैं टू ए स्केयर लिख दिया, टू बी स्केयर होल का स्केयर बना दिया, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं होनी चाहिए। Two a b is equal to minus two b plus three a plus minus, तो ये देखो two b square plus three a square plus twelve को मैं लिख रहा हूँ टू टाइम थ्री ए और टू बी, ये देखो two three six, six two twelve, ये ट्वेल्व हो गया, और ए को ए से, ए, ए को बी से ए बी हो गया। इसका मतलब मैंने वही चीज़ लिखी है बट थोड़ा सा मैनेज किया है। क्यों मैनेज किया है? फार्मूला बनाने के लिए, ताकि हम स्क्वायर रूट को ख़त्म कर पाएँ। तो ये आपका फार्मूला बन गया two b plus three a whole का स्क्वायर का फार्मूला बना, ओवर के आ गया टू ए बी आ गया आपका। इधर से आपका स्क्वायर रूट अंडर रूट से कैंसिल आउट हो गया, तो आपके पास minus two b plus three a plus minus two b plus three a ये आपका आ गया। ओके, और ओवर टू बी आ गया। अब अभी हमने एक बार इसको क्या करना है, प्लस में लिखना है और दूसरी बार पहले प्लस में लिख लें, over two a b. एक बार इसे माइनस में लिख लें, minus two b plus three a minus two b plus three a over क्या आ गया टू ए बी। तो इधर से two b minus two b आपस में कैंसिल आउट हो गए, आपके पास आ गया आ, क्या आ गया six a over two a b. A a से कैंसिल, ये कैंसिल, थ्री ओवर बी आ गया। एक्स की वैल्यू क्या आ गई थ्री ओवर बी आ गई आपके पास ना। ओके, इधर से आपकी क्या आ जाएगी minus b plus three a minus two b और माइनस थ्री ए ओवर आपके पास आ गया टू ए बी। तो ये आपस में क्या हो गए कैंसिल आउट हो गए, minus four b over two a b आ गया, ए बी बी से कैंसिल, टू फोर टू हो गया। तो आपके पास आ गया एक्स की वैल्यू क्या आ गई माइनस टू ओवर ए, तो एक वैल्यू ये आ गई, एक थ्री ओवर बी है। तो आपका सोल्यूशन सेट आ गया minus two over a three over b. तो आई होप आप लोगों को समझ आई होगी, इतना मुश्किल कुछ भी नहीं है, बस ये है कि इसमें काम काफ़ी ज़्यादा करना पड़ रहा है। तो अभी आपके पास है x square minus b minus a x minus a b की पावर ज़ीरो। तो इसको हमने सॉल्व करना है। इसमें ए की जहाँ पे वन है, बी की जहाँ पे minus time a b minus a है और सी की जहाँ पे माइनस ए बी है। तो Quadratic Formula लगाएं, माइनस और ये minus b minus a plus minus minus b minus a whole का square minus four a c की जहाँ पे क्या है माइनस ए बी ओवर आपका क्या है a two time a one है। ओके, अभी ये देखें ये माइनस ये माइनस प्लस हो जाएगा तो b माइनस ए आ गया प्लस माइनस अंडर रूट, तो इसको खोलेंगे ये माइनस से प्लस हो जाएगा ना, स्केयर है, b square plus a square minus two a b आ गया। अभी ये देखो ये माइनस ये minus plus four a b आ गया, ओवर आपके पास आ गया टू। तो आप मज़ीद इसे सिंप्लीफाई करें, b minus a plus minus, तो ये b square plus a square, तो ये कितना रह गया, ये माइनस है ये प्लस है, प्लस टू ए बी रह गया ना ओवर टू। तो अभी कौन सा फार्मूला बन रहा है आप लोगों को नज़र आ गया होगा, B square plus a square और b plus a square whole का स्केयर का फार्मूला बन रहा है ना। तो ये आपस में क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, आपके पास आ गया b minus a plus minus b plus a आपके पास आ गया ओवर टू। तो इसी तरह ही एक बार प्लस में एक बार माइनस में लहदा लहदा लिख लें ताकि हम आंसर लिख पाएँ। तो ये मैंने लिख लिया b minus a over two. तो इधर ए ए से कैंसिल आउट हो गया, टू बी ओवर टू आ गया, टू टू से कैंसिल बी आ गया। इधर से हमारे पास b minus a minus b plus a, a क्या मतलब ये दोनों ही कैंसिल आउट हो रहे हैं, होने तो नहीं चाहिए थे। इधर क्या मिस्टेक है मेरी, ये देखो मिस्टेक होनी तो नहीं चाहिए। हाँ कहीं मैं ना माइनस की मिस्टेक कर गया हूँ, माइनस लगाना ना, पता नहीं उन किधर करके आया हूँ। एक मिनट हम काउंटर चेक कर लेते हैं। वन है और ये माइनस और ये माइनस, ये प्लस हो गया, b minus a plus minus a square, oh sorry सही सही बी स्केयर ए स्केयर और माइनस टू बी, सही हो गया यहाँ तक, टू होल का square b minus a plus minus के, ये भी सही है step, b minus b minus a plus minus a plus b over two और b minus a plus b plus over two, तो बी आ गया। ओके, अच्छा मैं क्वेश्चन लिखने में प्रॉब्लम कर रहा हूँ। क्वेश्चन में ये है, ये प्लस है, ओके ये क्या है, प्लस है, तो ये भी प्लस होगा और ये भी प्लस होगा, तो इधर तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता ना प्लस होने से। ओके, तो ये फिर माइनस की ही टर्म रही और ये माइनस हो गया, ये प्लस हो गया, ये प्लस, ये माइनस। ओके, इस तरह हम ये देखें, अगर वो आपकी रकम क्या होती, माइनस में ही होती वो कांस्टेंट, तो फिर ये आंसर बिल्कुल सही था। तो ये प्लस है, तो इधर से देखें, मैं दोबारा से लिख देता हूँ ताकि ये ए आ गया और ये ए आ गया, बी बी से कैंसिल, इधर हमारे पास ए आ गया, तो ये आंसर ए आ गया। ओके, सिमिलरली इधर भी ऐसे ही है, तो ये माइनस बी है, ये प्लस ए है, तो ये माइनस है, ये प्लस है, तो इधर से आपका ए ए से कैंसिल आउट हो गया, ओवर टू आ गया, तो x is equal to minus b two b over two, तो टू टू से कैंसिल, माइनस बी आपका क्या आ गया, x की वैल्यू आ गई, आपका सोल्यूशन सेट आ गया ए कोमा माइनस बी, आपका सोल्यूशन सेट आ गया। तो अभी तो अभी हम क्वेश्चन नंबर पार्ट नंबर नाइन को डिस्कस नहीं करते क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, तो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट पार्ट को, लास्ट पार्ट को डिस्कस करेंगे।